दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने Honda Shine 125 का कमाल की तारीफ़ की थी, मतलब सेवन पॉइंट सात पॉइंट्स ऐसे मैंने आपको बताए थे जिसकी वजह से ये bike one of the best bike हो जाती है 125 सीसी सेगमेंट में। लेकिन मैंने ये भी बोला था कि मैं पांच इसकी कमियां भी बताऊंगा आपको, पांच इसमें कुछ गड़बड़ चीज़ें मुझे लगती हैं जो कि आपको जाननी चाहिए अगर आप लेने वाले हैं तो। थोड़ा सा ठहरिए, थोड़ा सा टाइम दीजिए और मैं आपको बताता हूँ। आपसे बस रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अब देखिए, इसमें जो पहला पॉइंट है जो मुझे सही नहीं लगता वो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर is basic. अब देखिए, अगर इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है यानी कि मीटर कंसोल है उसे आप देखेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा बेसिक है। देखिए, कुछ लोगों को ये क्लासिक डिज़ाइन बहुत पसंद आती है, शाइन के जो फ़ैन हैं उनको ये डिज़ाइन अच्छी लगती है, उनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है इस डिज़ाइन से। बट the fact is कि नहीं, देखिए अगर थोड़ा सा कंपनी एक डिजिटल कंसोल इसमें ऐड कर देती ना तो थोड़ा बहुत बेहतर हो जाता, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें मतलब जो फीचर्स हैं ना वो मिल नहीं पाते हैं मॉडर्न वाले अपडेटेड फीचर, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे लगी। अब दूसरी चीज़ मैं बताता हूँ कि rivals offers more value for money. अब देखिए, जो शाइन 125 के राइवल्स हैं, मतलब इसके साथ की जो बाइक्स हैं, अगर मैं पल्सर 125 सीसी की बात करूँ या फिर एस पी 125 की बात करूँ या फिर 125 सीसी में ग्लैमर की मैं बात कर लूँ, सुपर स्प्लेंडर की बात कर लूँ, तो कहीं ना कहीं वो इसकी राइवल्स हैं और उनमें इससे कहीं ज़्यादा फीचर मिलते हैं, जिसकी वजह से लोग थोड़ा सा शाइन से हट के उनके पास चले जाते हैं। तो कहीं ना कहीं कंपनी को इस पर ध्यान देना चाहिए। अब अगली चीज़ मैं बताता हूँ वो है टायर प्रोफाइल। अब देखिए, कहीं ना कहीं शाइन 125 एक हैवी बाइक लगती है, अच्छी लगती है देखने में, लेकिन जो टायर प्रोफाइल है ना वो बहुत पतला है और कंपनी इस पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने एसपी पे फोकस किया है, पिछला टायर उसका चौड़ा किया है, तो ये चीज़ शाइन 125 के साथ भी लागू होनी चाहिए। इसमें भी थोड़े टायर, टायर प्रोफाइल अगर चौड़ी हो जाती, माइलेज पे हल्का सा फ़र्क पड़ेगा, बट टायर थोड़े चौड़े हो जाते तो पीछे से देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। और इसी में एक पॉइंट मैं और ऐड करना चाहूँगा, बहुत सारे जो यूजर्स हैं शाइन 125 के, उन्होंने क्लेम किया है कि ये बहुत स्लिपरी बाइक है, मतलब जो टायर्स हैं वो बहुत स्लिपरी हैं, अगर गीली मिट्टी पे जब ये चलती है ना तो दूसरे बाइकों की अपेक्षा थोड़ा ज़्यादा स्लिप करती है। ये बात कितनी हद तक सही है ये आप कमेंट में हमें बताइएगा, क्योंकि ये बहुत से यूजर्स ने इस चीज़ को क्लेम किया है, ठीक है। अगली चीज़ मैं बताता हूँ कि some price point of Pulsar 125 another S P 125। अब इसमें क्या है ना कि देखिए, जिस प्राइस पॉइंट पे ये आती है उसी प्राइस पॉइंट पे बजाज की पल्सर 125 नियॉन एडिशन आती है। तो लोग कहीं ना कहीं ना शाइन को पीछे करके नियॉन के पास चले जाते हैं। उनको लगता है कि यार शाइन लेने से अच्छा पल्सर ले लो, भौकाल भी रहेगा, सब कुछ अच्छा रहेगा। और इसके पीछे की वजह यही है कि इसमें बहुत मॉडर्न फीचर कंपनी नहीं देती है, जिसकी वजह से चीज़ें गड़बड़ा जाती हैं। और एक चीज़ और अब मैं आपको बता दूं, वो ये है कि जो मैं मॉडर्न फीचर बार बार आपको बोल रहा हूँ ना, उसमें सिर्फ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ही नहीं आता। उसको मैं चलिए अगले पॉइंट में आपको बताऊंगा।
अगला पॉइंट वो है कि देखिए, इस बाइक में मान लीजिए मीटर कंसोल डिजिटल नहीं है, बेसिक है, चलो उससे हम काम चला लेंगे। जो मेन हेडलाइट है वो आपको एलईडी नहीं मिलती, हेलोजन बल्ब मिलता है। कहीं ना कहीं एलईडी का ज़माना आ चुका है। आजकल 100 सीसी की बाइकों में भी एलईडी लाइट्स आ, आ रही हैं, तो यहाँ पे हम उम्मीद कर सकते हैं कि शाइन 125 में एलईडी लाइट कंपनी दे सकती है। दूसरी चीज़ मैं बताऊँ, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको इसमें नहीं मिलती है। आ, अगर फ़ोन को अपने ब्लूटूथ के माध्यम से इससे कनेक्ट करना है तो वो चीज़ इसमें नहीं मिलती है, ये चीज़ भी कंपनी को ध्यान देना चाहिए। अगली चीज़ ये मोबाइल चार्जिंग पोर्ट, एक ये बेसिक नीड हो चुकी है आज के समय में, क्योंकि लोग फ़ोन और बाइक दोनों एक साथ ही लेकर चलते हैं। तो आजकल 100 सीसी बाइकों में भी मोबाइल चार्जिंग के लिए सुविधा आ रही है, स्कूटी वगैरह में बहुत ज़्यादा सुविधाएं आ रही हैं। तो यहाँ पे साइन में अभी ये अपडेट नहीं आया है, लेकिन हमें उम्मीद है कि शायद एक दो महीने में ये अपडेट आ सकते हैं, क्योंकि कंपनी ने बोला है। अब मेरी वीडियो शायद आप देख रहे हो तो ये अपडेट आ भी चुका हो। खैर, ये इसके कुछ पॉइंट्स जो मैंने आपको कंसीडर करा है, जिसकी वजह से साइन, अगर ये सारे रीजंस अगर आपको कहीं इफेक्टेड करते हैं, प्रभावित करते हैं, तो आप एक बार सोचिएगा इस बाइक को लेने से पहले। लेकिन हमेशा की तरह मैं बोलूँगा कि टेस्ट राइड जरूर लीजिए लीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है। टेस्ट राइड लेने के बाद सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। तो कैसी लगी बताइएगा, और कोई डाउट हो, कोई प्रश्न हो तो हमसे कमेंट में पूछ लीजिएगा, और अपना ध्यान रखिएगा।